Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज हम Mirage movie को Explain करेंगे, जो कि टाइम ट्रेवल के ऊपर बेस है, जिसमें एक लड़की टाइम ट्रेवल कर तो लेती है, लेकिन उसको किस किस मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, ये हम आपको आगे बताएंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपका एक सब्सक्राइब हमारे चैनल को ग्रो करने में काफ़ी मदद करेगा। कहानी की शुरुआत 1989 की रात को दिखाते हुए होती है। इस रात बिजली बहुत ज़्यादा कड़क रही होती है और न्यूज़ में भी बताया जा रहा होता है कि यह मौसम बहत्तर घंटों तक ऐसा ही रहेगा। अब हमें एक बच्चे को दिखाया जाता है जिसका नाम निको होता है। निको को गिटार बजाने का बहुत ज़्यादा शौक होता है। उसी रात निको अपनी गिटार बजा रहा होता है, तभी उसकी मम्मी कमरे में आती है और निको को ये बोल के जाती है कि मेरी नाइट शिफ्ट है, तुम टाइम से सो जाना। अब निको अपनी गिटार बजा रहा होता है, तभी उसे पड़ोस वाले घर से चीखने और चिल्लाने की आवाज़ आ रही होती है। वो देखने के लिए निको जैसे ही पड़ोस वाले घर में जाता है तो वह देखता है कि एंजल ने अपनी वाइफ को मार दिया है। एंजल के हाथ में चाकू देख के निको काफ़ी डर जाता है और वो बाहर की तरफ भागने लग जाता है। जैसे ही वो भाग रहा होता है तभी उसका कार से एक्सीडेंट हो जाता है और वो मर जाता है। अब हमें 25 साल बाद की कहानी दिखाई जाती है, जिसमें बेरा अपने पति डेविड और बेटी ग्लोरिया के साथ उसी मकान में शिफ्ट होती है जिस मकान में निको रहा करता था। इनके पड़ोस में आर्थर अपनी मम्मी के साथ रहा करता था। अब बेरा आर्थर को डिनर के लिए इनवाइट करती है, क्योंकि आर्थर बेरा का पुराना दोस्त है और आर्थर ने ही इनको ये मकान दिलवाने में मदद की है। अब डेविड और बेरा स्टोर रूम में कुछ देख रहे होते हैं, तभी उन्हें वही पुराना टीवी मिलता है जो कि निको का होता है। टीवी के साथ साथ उनको कैमरा और निको की रिकॉर्ड करी हुई टेप भी मिलती है। अब ये पूरी फैमिली निको की टेप देखने लग जाती है। लेकिन दोस्तों हैरानी तब होती है जब डेविड टेप निकाल देता है और टीवी में पुरानी न्यूज़ चल रही होती है। अब शाम को आर्थर जब अपनी मदर के साथ डिनर के लिए आया होता है तो डेविड उससे निको के बारे में पूछता है। तो आर्थर डेविड को बताता है कि निको मेरा बचपन का दोस्त था। निको ने अपने पड़ोसी को उसकी वाइफ का मर्डर करते हुए देख लिया था। बचने के चक्कर में निको का कार से एक्सीडेंट हो गया था, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई थी। यह सुन के डेविड परेशान हो जाता है और इंटरनेट पे रिसर्च करने लग जाता है उस मर्डर की। लेकिन बेरा को इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं होता है। रात में अचानक से बिजली कड़कनी शुरू हो जाती है और टीवी अपने आप स्टार्ट हो जाता है। बेरा जैसे ही टीवी को बंद करने वाली होती है तभी टीवी में ऑटोमेटिक कनेक्शन हो जाता है और टीवी में निको दिखने लग जाता है। बेरा को लग रहा होता है कि यह एक रिकॉर्डिंग है। तभी टीवी से निको पूछ लेता है, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? इतना देख के बेरा टीवी बंद कर देती है, लेकिन थोड़ा सोचने के बाद बेरा दोबारा टीवी ऑन करती है। अब निको बेरा से उसके पीछे रखे हुए बोर्ड के बारे में पूछता है।
बेरा को बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा होता है कि ये सब कैसे हो रहा है, क्योंकि उनको जो टेप मिलती है वो उन्नीस सौ नवासी की होती है और प्रेजेंट में 2014 चल रहा होता है। तो ये कैसे पॉसिबल है कि निको बेरा से बात कर पा रहा है? तभी निको को पड़ोस से चिल्लाने की आवाज़ आने लग जाती है, जिसे सुन के बेरा ये समझ जाती है कि ये वही दिन है जिस दिन निको की मौत हो जाएगी। इसलिए बेरा निको को सारी बात बताने लग जाती है कि तुम्हारे साथ क्या होने वाला है। लेकिन निको को बेरा की बातों का बिल्कुल विश्वास नहीं होता, तो बेरा उसको अगले दिन की न्यूज़ दिखाने लग जाती है, जिस न्यूज़ में लिखा होता है कि निको की डेथ कैसे हुई है। बेरा निको को समझाती है कि अगर तुम बाहर गए तो तुम मर जाओगे, लेकिन निको को इन सब पे विश्वास नहीं हो रहा होता है। निको बेरा की बात को नज़रअंदाज करके जैसे ही बाहर निकलता है, उसके सामने से तेज की रफ्तार में एक गाड़ी जाती है। लेकिन इस बार निको का कोई एक्सीडेंट नहीं होता है, क्योंकि जब वो बेरा से बात कर रहा होता है तो वो समय निकल चुका होता है। दूसरी तरफ बेरा जिस टीवी से निको से बात कर रही होती है वो अचानक ही चमकने लग जाता है, जिससे बेरा बेहोश हो जाती है और जब उसकी आंख खुलती है तो वो अपने आप को हॉस्पिटल में पाती है। बेरा अब दूसरी टाइमलाइन में आ चुकी होती है, क्योंकि बेरा ने निको की जान बचा ली थी, जिसकी वजह से बेरा ने टाइमलाइन के साथ छेड़खानी कर ली थी। अब बेरा का फ्यूचर बिल्कुल चेंज हो गया था। अब बेरा कोई नर्स नहीं बल्कि बहुत फेमस डॉक्टर है। बेरा जैसे ही ऑपरेशन थिएटर में आती है तो वहाँ पे वो देखती है कि वहाँ पे वही पेशेंट लेटा हुआ है जिसका पहले ऑपरेशन हो चुका है। अब बेरा को कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता है। वो अपनी बेटी से मिलने के लिए स्कूल जाती है, लेकिन इसकी बेटी ग्लोरिया के बारे में इस टाइमलाइन में कोई भी नहीं जानता। तो वह भाग के अपने पति डेविड के पास जाती है, लेकिन डेविड भी उसे नहीं पहचानता, क्योंकि इस टाइमलाइन में डेविड की शादी किसी और से हुई है। जब इन दोनों की शादी ही नहीं हुई तो it's mean Gloria नाम की कोई भी लड़की इस टाइमलाइन में एग्जिस्ट ही नहीं करती थी। अब बेरा को कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता है, तो वो अपनी बच्ची की मिसिंग रिपोर्ट लिखवाने के लिए पुलिस स्टेशन में जाती है। पुलिस स्टेशन में बेरा को इंस्पेक्टर लायरा मिलता है। यहाँ पर ये इंस्पेक्टर लायरा से अपनी बेटी की मिसिंग होने की रिपोर्ट लिखवाती है, साथ में ही अपने पति डेविड की भी कंप्लेंट करती है। लेकिन इंस्पेक्टर लायरा को कुछ समझ नहीं आता, क्योंकि बेरा के पास कोई एविडेंस नहीं था कि, कि ग्लोरिया नाम की कोई बेटी है इनकी और डेविड इनका हस्बैंड है। इंस्पेक्टर लायरा को बेरा के केस में कुछ गड़बड़ लगती है, तो वो बेरा का मेंटल चेकअप करवाने के लिए ले आता है, लेकिन बेरा की रिपोर्ट बिल्कुल नॉर्मल आती है। अब बेरा को समझ में आने लग जाता है कि इसके साथ क्या हुआ है, क्योंकि उसने निको की जान बचाई थी, जिसकी वजह से टाइमलाइन बिल्कुल चेंज हो गई थी। अब उसका फ्यूचर बिल्कुल बदल चुका था, इसलिए वह निको को ढूंढने के लिए निकल जाती है। दूसरी तरफ हम निको को देखते हैं, जो कि अपने पड़ोसी के घर में छुपा हुआ था और देख रहा था कैसे एंजल ने अपनी वाइफ के छोटे-छोटे टुकड़े करे हैं। अब निको को रियलाइज होता है कि बेरा ने बिल्कुल सही कहा था।
निको दोबारा से ट्राई करता है कि बेरा से उसका कनेक्शन हो जाए, लेकिन कनेक्शन नहीं हो पाता। दूसरी तरफ बेरा जब निको के घर पहुंचती है तो वह वहां पे ये देखती है कि डेविड की शादी किसी और से हो रखी है। बेरा डेविड को समझाने की कोशिश करती है कि मैं तुम्हारी वाइफ हूँ और हमारी एक डॉटर भी है, लेकिन डेविड को कुछ भी समझ नहीं आता। अब डेविड को ये लग रहा होता है कि ये औरत कोई पागल है, तो डेविड जल्दी से पुलिस को बुला लेता है। अब बेरा पुलिस से डरकर वहां से भाग जाती है और इंस्पेक्टर लायरा से जाके मिलती है और वह इंस्पेक्टर लायरा को अपनी पूरी कहानी बताने लग जाती है, क्योंकि इंस्पेक्टर लायरा ही बेरा की बातों को समझ पा रहा था। बेरा अपनी बात को साबित करने के लिए इंस्पेक्टर लायरा को 25 साल पुराना केस सोल्व करवा देती है, जिसकी वजह से इंस्पेक्टर लायरा का भी बेरा पे ट्रस्ट बढ़ जाता है। तो इंस्पेक्टर लायरा उसको एक एड्रेस देता है और लायरा उसको बताता है कि यहाँ पर जाओगे तो तुम्हारी सारी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। जैसे ही बेरा उस एड्रेस पे पहुंचती है, उसको वहाँ पर निको की मम्मी मिलती है और वहाँ पे कुछ पिक्चर्स भी होती है, जिसकी वजह से उसको ये पता लगता है कि इस टाइमलाइन में इंस्पेक्टर लायरा और बेरा दोनों हस्बैंड वाइफ है। अब निको की मम्मी जो कि मारिया होती है, बेरा को बताती है कि इंस्पेक्टर लायरा ही निको है। तभी वहाँ पर इंस्पेक्टर लायरा यानी कि निको आ जाता है और अपनी कहानी बेरा को बताने लग जाता है कि मैंने तुम्हें दोबारा कांटेक्ट करने की बहुत कोशिश की कि उस रात मैंने तुम्हारे पीछे बोर्ड पर एक रेलवे स्टेशन का नाम देख लिया था और मैंने कितने सालों तक उस रेलवे स्टेशन पे तुम्हारा वेट करा। एक दिन मेरी मुलाकात तुमसे हो ही गई, लेकिन तुम मुझे नहीं पहचान पाई। धीरे धीरे करके हमारी दोस्ती हुई, दोस्ती से प्यार हुआ और फाइनली हमारी शादी हो गई। लेकिन कल रात को जब तुम पुलिस स्टेशन आई तो तुम मुझे नहीं पहचान पाई। मेरे को लगा कि तुम्हारी याददाश्त चली गई है। अब जैसे ही इंस्पेक्टर लायरा बेरा का हाथ पकड़ता है तो बेरा को इस टाइमलाइन की सारी यादें याद आ जाती है। मगर बेरा को अपनी बेटी के पास वापस जाना था। वो लायरा से रिक्वेस्ट करने लग जाती है कि प्लीज़ मुझे वापस भेज दो, मुझे अपनी बेटी के पास जाना है, मैं अपनी बेटी के बिना नहीं जिंदा रह सकती। लेकिन इंस्पेक्टर लायरा यानी कि निको बेरा को मना करता है, क्योंकि वह बेरा से बहुत प्यार करता है और उसको खोना नहीं चाहता। अब बेरा निको को ये कहती है कि 25 साल पहले मैंने तुम्हारी जान बचाई, अब तुम्हारे को मेरी जान बचानी पड़ेगी। इतना कह के ही बेरा छत से छलांग लगा देती है। अब निको की बारी होती है बेरा की जान बचाने की। वो किसी तरह से उस टीवी को ढूंढता है और 1989 के निको से कांटेक्ट करता है और 1989 के निको को समझाता है कि जिस लेडी ने तुम्हारी जान बचाई है तुम्हें उसको फ्यूचर में नहीं ढूंढना है। और 1989 का निको भी उसकी बात मान जाता है, जिससे टाइमलाइन बिल्कुल चेंज हो जाती है। अब बेरा की आंख खुलती है, जिसको अभी तक पुरानी यादें याद होती है। It's mean बेरा अपनी पुरानी टाइमलाइन में वापस आ गई है। उठते के साथ वह देखती है वह अपने पति डेविड के साथ होती है। अब वो दूसरे कमरे में जाती है तो वह देखती है उसकी बेटी यानी ग्लोरिया वहाँ पे सो रही होती है।
जिसकी वजह से वह रोने लग जाती है। अब उसकी बेटी जब उठती है तो वो अपनी मम्मी से पूछती है कि आप रो क्यों रहे हो, तो बेरा उसे बताती है कि मैं बहुत खुश हूँ, ये सब खुशी के आंसू है। यह सब होने के बाद बेरा निको से मिलने के लिए जाती है और जब वह निको से मिलती है तो निको उसे नहीं पहचान पाता। तो मैं दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, ना ही ये कोई पहली टाइमलाइन थी, ना ही ये दूसरी टाइमलाइन थी, बल्कि ये तीसरी टाइमलाइन थी जिसमें निको बेरा को नहीं पहचानता। अब बेरा निको को तीनों टाइमलाइन एक्सप्लेन करती है और मूवी का दी एंड हो जाता है। अगर दोस्तों आपको ये मूवी अच्छी लगी हो तो कमेंट में बताइए और आगे की आने वाली वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।